नमस्कार साथियों, मैं फिर से आज आप सबके सामने आ चुकी हूँ और आज मैं जिस सब्जेक्ट पर आपसे बात करने जा रही हूँ ये आपके कमेंट के ऊपर आधारित है। आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट किए हैं और उनमें से अधिकतर संख्या जो है वो डिजीज़ पर लेकर है कि हमें इस डिजीज़ के बारे में बताइए, हमें इस डिजीज़ के बारे में बताइए। लेकिन एक दो ऐसे भी हैं जो कॉन्सेप्ट को सीखना चाहते हैं अभी भी, और उनका कहना है कि हमें आप कॉन्सेप्ट सिखाइए कि acupressure क्या है, कहाँ से आया, क्या है, वो तो थोड़ा बहुत बता दिया हमने। और सबसे पहले मैं उन साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी जिन्होंने इस लॉकडाउन के टाइम में अपने शास्त्रों का अध्ययन करना शुरू कर दिया है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि कम से कम किसी न किसी बहाने से आप शास्त्रों का अध्ययन कर रहे हैं, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, जो भी मैं बताती हूँ वो लोग उसको कंफर्म करते हैं। वो जाते हैं गूगल में या कहीं कहीं से भी खोज करके, कोई कुछ नहीं तो पेजेस की फ़ोटो खींच के देता है कि हाँ ये यहाँ यहाँ पर है। कोई व्यक्ति क्या करता है कि निकाल लेता है अपना गूगल से, वहाँ से ढूंढ के दिखा रहा है। तो बहुत ही अच्छा लग रहा है कि कम से कम ये समय में आप लोग आध्यात्मिक उन्नति का भी प्रयास कर रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़रूरी है आज के टाइम में। आज के टाइम में क्या हमेशा, लेकिन समय की इतनी प्रतिबंधता होती थी कि हम सब नहीं कर पाते थे चाहते हुए भी। मैं भी कर रही हूँ, आप भी करिए। तो एक इसमें सवाल आया हुआ था कि acupressure और Ayurved ये क्या है? आयुर्वेदिक acupressure, Ayurved और आपके acupressure, पहले इन तीनों का हम अंतर समझ लेते हैं। जब हम ये अंतर समझ लेंगे तब आप लोगों को आसानी हो जाएगी अंदर जा कर के चीज़ों को समझने में। देखिए, ये जो आपका Ayurved है, ये मैंने पहले भी बताया था आपको कि ये आपका अथर्ववेद जो था उसी का उपवेद है। ये अथर्ववेद के अंतर्गत हमारे विज्ञान, जादू टोना, तंत्र मंत्र और औषधियों का वर्णन मिलता है। इसी इसकी भी कई कई सारी शाखाएं हैं आपके, नौ भाग हैं इसके अथर्ववेद के।
और इसका उपवेद है आपका आयुर्वेद। समझ गए आप? अब आप देखिए किसी भी चीज़ की, अब आयुर्वेद का मतलब आप क्या समझ रहे हैं? आयुर्वेद का मतलब कहीं आप चरक संहिता, सुश्रुत संहिता या अष्टांग संग्रह वगैरह तो नहीं समझ रहे हैं, ये वो नहीं है। मैंने पहले भी बताया था कि वैदिक साहित्य के चार प्रमुख अंग माने गए हैं। एक है आपका संहिता, जिसमें मंत्र और ये वो विधियों, खैर इसके अंदर मुझे जाना भी नहीं है। इसके चार भाग वैदिक साहित्य के बताए गए हैं। पहला है आपका संहिता, दूसरा है ब्राह्मण, ब्राह्मण जाति नहीं, ये शास्त्र है हमारे। तीसरा है आपका आरण्यक और चौथा है उपनिषद। ठीक है, तो ये जो आप संहिता पढ़ते हैं, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, ये सारी जो चीज़ें हैं ना, वो आयुर्वेद नहीं है। आयुर्वेद में क्या था? विज्ञान था। आयुर्वेद में आपका जादू टोना था, तंत्र मंत्र था और औषधियों का वर्णन था। तो जो औषधि का पार्ट है और जो विज्ञान का पार्ट है, उसको लेकर के एक एक पार्ट को अलग करते हैं संहिता में, ब्राह्मण में, आरण्यक में, उपनिषद में। तो ये जो बनती हैं मेन पार्ट निकाल करके मंत्र वगैरह, वो बनता है हमारा संहिता। अब ये संहिता भी एक दो नहीं है, कम से कम दस बारह तो होंगी। इनको भी कई भागों में विभाजित किया गया है। इनको ऐसे किया गया है कि जो बहुत बड़ी बड़ी मोटी मोटी थी उनको वृहत त्रयी में रखा गया है। तीन हैं और बड़ी हैं तो वृहत त्रयी हैं, और तीन हैं छोटी हैं उनको लघु त्रयी कहा गया है। और इसके अलावा मिसलेनियस हैं। तो बृहत त्रयी के अंतर्गत आपका आता है चरक संहिता, सुश्रुत संहिता और अष्टांग हृदय। नाम सुना होगा, वाग्भट्ट जी का है वो अष्टांग हृदय, अष्टांग संग्रह सुना होगा ना। तो जो जिसमें ज़्यादा मटेरियल है, ज़्यादा अच्छा उसमें काफ़ी ज़्यादा बल्कि है, वो है आपका अष्टांग हृदय। और जो लघुत्रयी है, लघुत्रयी में आपके तीन आते हैं, भाव प्रकाश, माधव निदान और एक है आपका भाव, भाव प्रकाश है, माधव निदान है और एक है शारंगधर संहिता। ये भी लघुत्रयी का मतलब ये नहीं कि बड़ी छोटी छोटी हैं। इनमें से मैंने माधव निदान और भाव प्रकाश पढ़ी है। अगर आप यहाँ से देखना चाहें तो ब्लू कलर की एक दिख रही होगी यहाँ बुक, उसके बगल में ये जहाँ पे मेरी उंगली है इस समय ब्राउन कलर की वाइट इसमें लगा हुआ है बैक में पीछे ये, ये आपकी भाव प्रकाश है, कुल 940 पेजेस की है, ये लघुत्रयी है। और ये सब तो खैर बृहत्त्रयी बृहत्त्रयी होंगी ही। तो ये हो गई। इसके अलावा अन्य में जो आते हैं वो हमारे हैं अष्टांग संग्रह। अष्टांग संग्रह का भेल संहिता है, काश्यप संहिता है और वंगसेन संहिता है, जिसको चिकित्सा सार संग्रह के नाम से जाना गया था। तो ये है। तो हमें इतना ज़्यादा नहीं पढ़ना है, हमें तो केवल बस ये जानना है कि ये आयुर्वेद जो जड़ी बूटियां हम खाते हैं वो भी आयुर्वेद नहीं है, ध्यान दीजिएगा। आयुर्वेद के बारे में और एक्सप्लेन करूंगी मैं, ताकि ये सारे भ्रम निकल जाएं और हम सही सही दिशा में अच्छे से बढ़ सकें। तो आयुर्वेद जड़ी बूटी नहीं है, आयुर्वेद एक कंप्लीट नॉलेज है। किस चीज़ का? लाइफ के बारे में, आयु विज्ञान, science which is related to life. Life क्या है? जो निरंतर गतिमान है, जो हमेशा चल रही है, वो आयु है। जीवन हम हम क्या कर रहे हैं? जन्म लिया, सांस चल रही है और अंतिम तक चल रही है, तो ये हमारी आयु है। तो आयु का ज्ञान कराने वाली, कराने वाला जो शास्त्र है, शास्त्र का मतलब शास्त्र अलग है, पद्धति अलग है, ये सब अलग अलग चीज़ें हैं। इसको भी आपको आज क्लियर करने की कोशिश करूंगी कि आयुर्वेद एक गहन चिकित्सा शास्त्र है जिसके अंतर्गत आपको पूरी एनाटमी गहराई से मिलेगी। क्या मिलेगा उसमें एनाटमी में? शारीरिक संरचना तो मिलेगी ही, और बहुत ही विस्तृत मिलती है। बस इतना ही है कि हिंदी में मिलती है और संस्कृत में मिलती है, इंग्लिश नहीं है। तो इसमें पूरा आपको मिल जाएगा। आठ अंग हैं इसके, अष्टांग। उसमें आपको एक तो एनाटमी मिलेगी, फिजियोलॉजी मिलेगी, पीडियाट्रिक्स मिलेगी और ऑप्थेल्मोलॉजी मिलेगी और ये गायनेकोलॉजी मिलेगी, मस्कुलर सिस्टम, सारे सिस्टम जितने हैं ये आठ भागों में बांटा गया है। साइकियाट्रिक्स भी मिलता है। तो ये सारा मिल करके एक हमारा आयुर्वेद का एक अंग छोटा सा बनता है। फिर इसके बाद इसमें उपचार के लिए शरीर के बारे में बता दिया, बीमारियों के बारे में बता दिया, डायग्नोसिस के बारे में बता दिया। डायग्नोसिस के भी बहुत सारे वेज इसमें बताए गए हैं कि किस प्रकार से आप डायग्नोस कर सकते हैं किसी भी बीमारी को। चलता हुआ व्यक्ति देख करके, बगैर बोले आपके सामने से गुजर जाए, आप डायग्नोस कर लीजिए, तब आप चिकित्सक हैं। वो बोल रहा है तो उसकी आवाज़ को सुनकर डायग्नोस कर लीजिए, उसके फेस को देखकर डायग्नोस कर लीजिए, उसकी आंखें, उसके बाल, उसके कान, उसके मतलब शरीर के जितने अंग हैं। तो more than 500 diagnostic tool की चर्चा करी है इन्होंने आयुर्वेद में, कितने प्रकार हो सकते हैं आयुर्वेद के डायग्नोसिस के सिद्धांतों में। एक बारी मैं इसको वाइब्रेशन पे लगा रही हूँ क्योंकि बार बार लोगों के कमेंट आ रहे हैं तो डिस्टर्ब हो रहा है। आप कोई भी एक कमेंट करके बता दीजिए कि इससे आवाज़ पे फ़र्क तो नहीं पड़ रहा है, या मैं इसको ऑन कर लूँ वापस। चलिए फिर मैं इसको कंटिन्यू करती हूँ, इसको ऑन करूँ, ऑन कर देती हूँ एक बारी, शायद आपको नहीं समझ आ रहा है। ओके, आवाज़ नहीं आ रही थी, अभी मैंने ऑन किया है, पता नहीं अभी फिर कल से मैं देख लूँगी कैसा है। नहीं पड़ रहा है, no madam voice is still clear. Okay, तो फिर मैं इसको साइलेंट पे लगा देती हूँ क्योंकि ये डिस्टर्ब कर रहा है। वॉइस आ रही है अभी? Okay, thank you so much. तो इसकी बातें मैंने आपको बताई। तो ये सारा होता है हमारा आपके Ayurved के अंतर्गत। अब निदान हो गया, शरीर के बारे में हो गया, सब कुछ एकदम क्लियर हो गया। अब क्या ज़रूरत होगी? अब आपको ये ज़रूरत पड़ेगी कि आप इसका इलाज करें। तो इलाज के लिए बहुत सारी विधियां बताई गई, पद्धतियां बताई गई। तो ये जो पद्धतियां थी, यही पद्धतियां हमारी अलग-अलग थेरेपी के रूप में कन्वर्ट हो गई। कुछ पैथी बन गई, कुछ थेरेपी बन गई। समझिएगा मेरे बात को, कुछ पैथी बन गई, कुछ थेरेपी बन गई। अब देखिए, एक एलोपैथी होता है, होम्योपैथी होता है, आयुर्वेदिक को इसमें मत शामिल करिएगा कि आयुर्वेदिक पैथी, Ayurved में यानी हर, हर्बल मेडिसिन एक अलग ब्रांच है, आप उसको हर्बल मेडिसिन ही बोलिए, आयुर्वेदिक मत बोलिए। और acupressure के आगे हम क्या जोड़ते हैं? acupressure थेरेपी जोड़ते हैं या acupressure पैथी बोलते हैं। तो पैथी और थेरेपी में भी अंतर है, ठीक है। पैथी क्या है? पैथी शब्द यूनानी भाषा के पैथोस से बना हुआ है और इस पैथी में सर्जरी और आपकी मेडिसिन दोनों के उपयोग से व्यक्ति को स्वस्थ करने का प्रोविज़न बताया गया है। जबकि जो थेरेपी होती है, समझ रहे हैं मेरी बात को, पैथी का मतलब है जिसमें आप किसी भी प्रकार से उसको ठीक करना आपका उद्देश्य है, चाहे आप उसको काटिए पीटिए कुछ भी करिए, उसके प्राणों की रक्षा करना आपका कर्तव्य है। दूसरी जो थेरेपी है, तो थेरेपी में कहा गया है कि बिना औषधियों के या और बिना शल्य क्रिया के मानसिक और शारीरिक रोगों की जो चिकित्सा होती है उसको कहा जाता है पद्धति। इंग्लिश में भी मैं बोल देती हूँ ट्रीटमेंट टू हेल्प।
और cure a mental और physical illness usually without drugs और मेडिकल ऑपरेशंस। तो ये जो है आपका, ये थेरेपी है। तो आपकी acupressure क्या हुई? acupressure पैथी है? नहीं, क्या है? थेरेपी है। अच्छा, जो थेरेपी का जानकार होगा, जैसे आपने कोई कोर्स किया तो कोर्स जिस चीज़ का कोर्स किया है वो आपके नाम से पहले जुड़ जाता है कि आपने इंजीनियरिंग का कोर्स किया तो आपके नाम से पहले इंजीनियर आ जाता है। अगर आप कोई पैथी का कोर्स करते हैं तो आपके नाम से पहले डॉक्टर जुड़ जाता है। अगर आप थेरेपी कोई सीखते हैं तो आपके नाम से पहले थेरेपिस्ट जुड़ जाता है। अगर आप अपने नाम से पहले थेरेपिस्ट लगाते हैं तो इसका मतलब कि आप कोई थेरेपी के जानकार हैं। और अगर आपने कोई थेरेपी सीखी है और आपने अपने नाम से के पहले डॉक्टर लगा लिया है तो क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि आप थेरेपिस्ट हो सकते हैं, डॉक्टर नहीं हो सकते। डॉक्टर नाम नहीं लगा सकते आप पहले लीगली। बाकी लगाने को तो आप कुछ भी इंटरप्रिटेशन दे करके, और अभी जब मेरी ये क्लास ख़त्म होगी तो बड़े-बड़े पोस्ट मेरे पास में आ भी जाएंगे, ये भी मुझे पता है, मैं पूरी तरीके से तैयार बैठी हूँ, उसकी कोई हमें टेंशन है नहीं। तो ये है आपका acupressure का थेरेपी, एक्यूपंक्चर थेरेपी कह लीजिए, सीड थेरेपी कही जाती है, मैग्नेटोथेरेपी कही जाती है, पैथी नहीं कही जाती, पैथी कही जाती है होम्योपैथी को अंदर डाल रहे हैं ना कोई चीज़, और ये आपका एलोपैथी हो गया। लेकिन आप कंफ्यूज आज के बाद न करें कि पैथी और थेरेपी में क्या फ़र्क है। तो मेरे ख्याल से अब आपको समझ आ गया होगा कि Ayurved क्या है और acupressure क्या है, कहाँ है। अब मैं आयुर्वेदिक acupressure बता देती हूँ। acupressure और आयुर्वेदिक acupressure, ये जो मैं अभी acupressure बता रही हूँ आपको इस समय, जिसको आप टीसीएम कहते हैं, ट्रेडिशनल क्लासिक मेडिसिन है ये, इसका फुल फॉर्म। क्लासिक का मतलब पुराना, प्राचीनतम। तो अपनी भारतीय सभ्यता, आपको एक बात और मैं बता दूं कि जो भारत की अपनी शिक्षा की पद्धति थी वो बहुत बहुत ही प्राचीन और बहुत ही उच्च कोटि की व्यवस्था थी इसमें, ठीक है। अब इसमें क्या-क्या चीज़ें थीं, यहाँ पर आपके नेपाल के, चीन के, तिब्बत के, म्यांमार के, श्रीलंका के, इतने दूर दूर से लोग आया करते थे पढ़ाई के लिए। कहाँ पढ़ने आते थे? तो सबसे प्राचीन और भारत की प्रथम जो विश्वविद्यालय हुई वो कौन सी थी? तक्षशिला, फिर नालंदा, फिर विक्रमशिला, ऐसे करके इसका नाम आता है।
तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बताती हैं कि ये सारे ये लोग आते थे चाइनीज़ वगैरह, यहाँ पूरा अध्ययन करते थे और फिर उसको ले जाके वहाँ पे उसको प्रयोग करते थे। ठीक, तो ये हो गया हमारा Ayurved और ये acupressure का वर्णन कर दिया। अभी एक सवाल उठता है कि आयुर्वेदिक acupressure और टीसीएम में क्या फ़र्क है? तो जैसा कि मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि जो acupressure है वो बेसिकली दो एग्जाम्पल, दो सॉरी प्रिंसिपल पर काम करता है। पहला है फाइव एलिमेंट थ्योरी और दूसरा है आपका मेरिडियन का सिस्टम। तो इन्हीं दोनों पर जब हम काम करते हैं तो वो तो होता है क्लासिकल वाला। अब आयुर्वेदिक acupressure में क्या करते हैं, वही मर्म स्थान है, पॉइंट भी वही होते थे, लेकिन उसमें हम अंतर इतना रखते थे, इतना केवल करते थे कि जो कॉन्सेप्ट होता, जो सोच होती थी वो थोड़ी कॉम्प्लेक्स होती थी। कॉम्प्लेक्स माने वात पित्त कफ त्रिदोष के आधार पर सोच हमारी त्रिदोष हो जाती थी। और ये त्रिदोष क्या है, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि फाइव एलिमेंट जो हैं, wood, fire, earth, metal, water, ये सिंपल सिंपल कर दिया तो फाइव एलिमेंट, और इसको अगर हमने ज्वाइन कर दिया एक दूसरे के साथ में, जैसे वुड को हमने किसके साथ में जोड़ा, मेटल के साथ में, तो ये वात बन गया। फायर वाटर जोड़ा तो पित्त बन गया। और यही आपका वाटर और अर्थ जोड़ दिया तो ये क्या बन गया, आपका कफ बन गया। तो जब दो दो को ज्वाइन करके करते हैं तो इस प्रकार से चीज़ें आती हैं। तो पॉइंट सेम होते थे, सब कुछ सेम होता था, लेकिन सोच अलग होती थी, डायग्नोस करने का तरीका अलग होता था। सामने आ रहे व्यक्ति को हम फाइव एलिमेंट थ्योरी के अकॉर्डिंग कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से भी जानते हैं, उसके हिसाब से भी पहचानते हैं, ये वुड कॉन्स्टिट्यूशन का व्यक्ति आ रहा है जो चल के, ये फायर कॉन्स्टिट्यूशन का है, ये आपके वाटर कॉन्स्टिट्यूशन का है। और अगर आयुर्वेदिक वाला व्यक्ति होगा वहाँ पर, तब वो जो डायग्नोस करेगा तो बताएगा ये वात प्रकृति का व्यक्ति है, इसमें पित्त प्रकृति के गुण ज़्यादा हैं और इसमें कफ प्रकृति के गुण ज़्यादा हैं। उसमें भी दो का कॉम्बिनेशन है। जब मान लीजिए मैं वात का लेती हूँ तो इसमें वायु और आकाश का संयोग है, तो ज़रूरी नहीं कि दोनों एक साथ कम या ज़्यादा हो गए हों, उनमें से कोई एक इम्बैलेंस हो जाएगा, या तो वात कम होगा आकाश ज़्यादा, या आकाश कम वात ज़्यादा। तो इन्हीं को इन्हीं को बैलेंस करने का जो ज्ञान है वही आपका आयुर्वेदिक acupressure होता है। फिर उसके बाद ये धीरे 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 और लगातार प्रगति करता गया, विकास होता रहा इसका। और बाद में इंडिया में, इंडिया से बाहर भी आयुर्वेदिक acupressure पर बहुत से काम हुए, बहुत से विदेशी वैज्ञानिक थे, उन्होंने भी इस पर काम किया। और अपने यहाँ इलाहाबाद में जेपी अग्रवाल सर ने भी इस पर बहुत अच्छा खासा अध्ययन किया।
दस उत्पत्ति का सिद्धांत, पाँच के बाद उन्होंने उसको फाइव फ़िज़िकल, फाइव मेटाफिजिकल दस उत्पत्ति का सिद्धांत कन्वर्ट किया। धातुओं को इसमें कंसीडर किया जाता था, जो सात धातुएँ होती हैं, रस, रक्त, मांस, मज्जा, मेद, अस्थि और शुक्र वगैरह। इस पर भी काफ़ी चर्चा होती है, इनके आधार पर इलाज किया जाता है। तो आयुर्वेदिक acupressure में और क्लासिकल acupressure में अंतर इतना ही है कि आपके कॉन्सेप्ट थोड़े से सिद्धांत जो प्रिंसिपल्स हैं वो चेंज हो जाते हैं। Otherwise everything is okay, same. तो ये दोनों का फर्क रहा। अब अगर आप कहें फिर एक्यूपंक्चर क्या है, तो acupuncture mode of treatment is different only. आपका जो प्रिंसिपल वगैरह है वो सब कुछ सेम है, केवल उसका जो मोड है वो चेंज हो गया। acupressure में आप क्या करते हैं, वहाँ पर दबाव देते हैं। दबाव के भी अलग अलग टेक्निक्स हैं। या तो आप अपने फिंगर से प्रेशर दीजिए, या कोई इंस्ट्रूमेंट ले लीजिए, वुडन इंस्ट्रूमेंट होता है जिम्मी, एक आपका मेटल का होता है प्रोब जिसको हम बोलते हैं, या आप रिंग वगैरह चला लीजिए। तो वहाँ मसाज किसी तरीके से पेन से, पेंसिल से दे दीजिए। और थोड़ा सा लंबा आपको करना है तो उसी पर आपने मैग्नेट रख के उससे प्रेशर दे दिया, तो उससे डबल हो गया, प्रेशर का इफेक्ट तो आया ही, और साथ में आपका दूसरा आ गया मैग्नेट के अपना प्रभाव, तो मैग्नेट थेरेपी इसी में आके जुड़ गई आपके साथ में। इसी तरीके से आपका सीड थेरेपी हो गई कि आप सीड डाल करके वहाँ पर उससे प्रेशर दे रहे हैं। सीड में भी डिफरेंट टाइप के सीड्स भी यूज़ होते थे, पेबल्स होते थे, कंकड़ पत्थर, पेबल थेरेपी कि आपने छोटा सा कोई कंकड़ पत्थर उठाया और सेम प्लेस पर जाके लगा दिया तो उससे आपको आराम मिलने लगा। कुछ नहीं तो आपने उसी सेम पॉइंट्स पर सेम कॉन्सेप्ट को दिमाग में रख करके आपने क्या किया, सिंपल कलर लगा दिया, तो क्रोमोथेरेपी कहलाई, कलर थेरेपी कहलाई। इसका भी काफ़ी ज़्यादा प्रचलन है। तो इस तरीके से इसकी अलग अलग ये ब्रांचेस थी। तो Ayurved क्या है, acupressure क्या है, ये सारी चीज़ें I hope कि आप लोगों को पसंद आ गई होंगी। अब मैं इसमें जो बात करूंगी वो करूंगी कि इसमें ट्रीटमेंट करते कैसे होंगे। acupressure में हम ट्रीटमेंट किस प्रकार से करते हैं, इसका मतलब क्या है। तो एक तो मैंने आपको बताया कि फाइव एलिमेंट थ्योरी है, उसको देख लेते हैं, और शरीर में जब आगे मैं थोड़ा सा इसको और इलेबोरेट कर दूंगी तो आपको थोड़ा सा समझने में आसानी हो जाएगी। तो इसमें मैंने एक चीज़ देखी कि पहले तो फाइव एलिमेंट थ्योरी का कॉन्सेप्ट है, उसको लीजिए, उसमें भी बड़ी गहराई है।
लेकिन कुल मिलाकर के अगर हम मोटा मोटा देखें तो जो आपके शरीर में ऊर्जा का प्रवाह है, जो एनर्जी आपके बॉडी में मूव कर रही है, जो बायो इलेक्ट्रिसिटी आपके बॉडी में फ्लो कर रही है, उसी को बैलेंस करना है। कैसे बैलेंस करना है? उसके लिए आपको नॉलेज होनी चाहिए। क्या नॉलेज होनी चाहिए? कि ये एनर्जी, देखिए एनर्जी के दो ही फॉर्म होंगे। जैसे मैंने बैलेंस का बताया था कि ये दो उसके प्लेट हैं तो एक नीचे होगी, एक ऊपर होगी तो आप सामान नहीं खरीदेंगे। बोलेंगे हमें तो बैलेंस चाहिए। तो वैसे ही बॉडी का बैलेंस मतलब कि आप स्वस्थ हैं और बॉडी का इम्बैलेंस का मतलब कि आप बीमार हो गए। उसी कम वाले को ज़्यादा करके या ज़्यादा वाले को कम करके जब हम बैलेंस कर देते हैं तो स्वस्थ हो जाते हैं। ठीक है? तो अब इसमें इम्बैलेंस के लिए हम क्या करते हैं? दो चीज़ें हुई, या तो एनर्जी एक्सेस हुई तो एक्सेस होने के सिम्टम जो होते हैं वो हमें ढूँढने पड़ते हैं। और अगर एनर्जी कम हो गई है तो कम एनर्जी होने के सिम्टम शरीर में क्या क्या आते हैं उसकी जानकारी होनी चाहिए। उसके आधार पर हम शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये जो एप्लीकेशन वाला पार्ट है, ये पूरी अच्छी तरीके से जानकारी होनी चाहिए। क्योंकि अभी मैंने देखा कि बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि हमको इसका ओबेसिटी का पॉइंट बता दीजिए, हमें हाइपोथायरॉयड के पॉइंट बता दीजिए। तो आपसे मैं एक बात बोल रही हूँ कि हमारे संस्थान में बहुत सारी पुस्तकों का प्रकाशन हुआ है, बहुत सारी किताबें हैं। कोई सी भी आप बुक उठा के खोलेंगे तो उसमें आपको पॉइंट के भंडार मिल जाएँगे, लेकिन उनमें से आपको कौन सा चाहिए ये आप कैसे ढूंढ पाएँगे जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा। तो आप लोग अभी फोकस डिजीज़ पर मत करिए। हमें पता है कि आज शरीर किसी का भी हो बहुत स्वस्थ नहीं है, इसलिए आप लोग भी सोचते हैं कि हमें इसके पॉइंट्स मिल जाएं। जैसे इतने दिन आपने वेट किया है, थोड़ा और वेट करिए और पहले कॉन्सेप्ट सीख लीजिए। जब कॉन्सेप्ट आ जाएगा तो आप रोज़ रोज़ किसी से पॉइंट नहीं पूछेंगे, अपने आप पॉइंट बुक खोल करके बना लेंगे, डेवलप कर लेंगे पॉइंट। ठीक है? तो पहले मैं आपको टोन एक्सेसिव एनर्जी का बता देती हूँ कि जब एनर्जी कहीं शरीर में ज़्यादा हो जाए आपकी तो क्या सिम्टम आएंगे, कैसा आप फील करेंगे। अब आप बताएं, आपको ज़रूरत से ज़्यादा कोई चीज़ मिल जाए तो क्या होगा? एक्सेसिव एनर्जी इसी को कहते हैं कि शरीर में आवश्यकता से ज़्यादा कुछ हो जाना। अब कहाँ हुई है वो देखना पड़ेगा। दो लेवल पर होगी, या तो ऑर्गन लेवल पर होगी या मेरिडियन लेवल पर होगी। अगर ऑर्गन लेवल पर हुई तो पर्टिकुलर ऑर्गन के अंदर जाकर के सिम्टम देगी। जैसे मान लीजिए आपको जो स्टमक है, आमाशय, इसमें एनर्जी ज़्यादा हो गई तो क्या होगा, स्टमक का फंक्शन है भूख ज़्यादा लगाना। तो आपने खाना खा लिया है और आप अभी उठ के गए, पंद्रह मिनट बाद फिर से आपको भूख लग गई, आप फिर से आके खाते हैं, पेट पूरा भर गया, फिर आप उठ के गए, आधा घंटा हुआ, पेट आपका फिर खाली हो गया। तो ये जो वोरेशियस हंगर है, बहुत ज़्यादा भूख लगना, ये क्या बताती है कि आपके स्टमक में एनर्जी बढ़ गई है। लेकिन एक बात मैं और आपको बताना चाहूँगी कि acupressure को आप एलिमेंट के साथ में अगर एनाटॉमी फिजियोलॉजी से जोड़ देंगे तो बेहद आनंद आएगा और बहुत अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे। जैसे अभी मैंने भूख की बात बताई, तो जरा सा सोचिए साइंस की लैंग्वेज में कि हमें भूख लगती क्यों है, हमें भूख की उपस्थ की अनुभूति क्यों होती, फीलिंग क्यों आती है कि हमें भूख लग गई है। दो लोग, दो लोगों ने खाना खाया, सेम खाना खाया और दोनों को सेटिस्फैक्शन भी मिल गया। एक व्यक्ति का शरीर पतला दुबला है, एक का नॉर्मल है, दोनों के भूख लगने की दर में भी फर्क आ जाएगा। तो ज़रूरी नहीं है कि एक जैसा ही सबका आहार संतुलित कहा जाए, ठीक है। अब मैंने सवाल किया था कि हमें भूख लगती क्यों है। जब आपके रक्त में ग्लूकोज और फैट का जो लेवल है, जो ऑप्टिमम लेवल होना चाहिए, जब उससे वो नीचे उतरने लगता है तब हमें भूख और प्यास का एहसास होता है। तो हर समय हमें एनर्जी के एक्सेस होने का ही अनुमान नहीं लगाना चाहिए। आपने खाना खाया, उसमें ना तो ग्लूकोज था और ना तो फैट था, तो ना तो आपको एनर्जी मिली, ना तो आपको ताकत मिली, ना तो आपको काम करने की शक्ति प्रदान हुई। तो फैट और ग्लूकोज अगर आपके आहार में कम है तो भी आपको भूख थोड़ी थोड़ी देर में लग सकती है। तो first you have to check your diet and then diagnose as per energy. कि खाना तो भाई सबने वही खाया, हमने भी खाया और ठीक ठीक खाया, सब कुछ था उसमें, उसके बाद भी लग रहा है, इसका मतलब कि आपकी एनर्जी इम्बैलेंस हो रही है। अब इसका हम अपोजिट कर देते हैं, भूख लगी नहीं रही, भूख नहीं लग रही है मतलब स्टमक में एनर्जी का कम हो जाना। लेकिन इसका भी एक साइंस का पहलू होगा, एक acupressure का होगा। पहले हम नॉर्मल वाला देखेंगे, एनाटॉमी फिजियोलॉजी, शरीर के की जो अपनी खुद की ऑर्गन है उनमें क्या प्रॉब्लम है, क्यों ऐसा लग, भूख क्यों नहीं लग रही। तो ये जो हमारी टेस्ट है, जीभ है, इसको केवल जीभ मत समझिए, ये हमारा सेंस ऑर्गन है। फाइव सेंस ऑर्गन में आपका टंग भी एक है, it is one of them.
अब बाकी कौन कौन से हैं? आपकी आईज हैं, आपके ईयर्स हैं, आपके नोज़ हैं, आपकी पूरी स्किन है और टंग है। तो ये जो बाकी के हैं, देखिए ये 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 और ये ये चार तो देखिए पास पास में है। एक स्किन है जो यूनिवर्सल पूरे बॉडी में है। तो इन सब का आपस में बड़ा संबंध है। कभी कभी आपने महसूस किया होगा कि भूख बहुत ज़ोर से लगी है, लेकिन खाने का मन नहीं है। क्यों मन नहीं है? भूख तो लगी थी, खाना को देख करके मन हमारा भर गया। तो आपके थॉट, आपके विचार, आपकी आँखें देख रही हैं। अगर वो खाना प्रेजेंटेशन उसका अच्छा नहीं है, जो व्यक्ति आपको ला के दे रहा है, अगर किसी गंदे तरीके से दे दे, क्यों हम थाली में कटोरी, चम्मच, ग्लास ये सब सजा करके क्यों देते हैं? ऐसे भी फेंक सकते हैं। नहीं तो आप दाल चावल रोटी सब्जी बिल्कुल उसे मैश कर दीजिए, मैश करके दे दीजिए कि वैसे भी अंदर मैश ही होना है। तो क्यों सब कुछ अलग अलग रखा जाता है? एक ही कटोरे में सब डाल देना चाहिए, लेकिन नहीं, मिक्स नहीं करते। और अगर कोई मिक्स कर दे तो गंदा मानते कि ये आपने क्या कर दिया, आपको मैनर नहीं है, ये आप कैसे सर्व कर रहे हैं। तो हमारे जो थॉट हैं इससे भी आपके भूख का संबंध है। जो आपके आँखें हैं वो क्या देख रही हैं, कैसा देख रही हैं, आपके मन के मुताबिक वो आहार है कि नहीं, तो भी वो नहीं खाएँगे। आपके कानों से उसके बारे में क्या सुनाई दे रहा है, सामने बैठा व्यक्ति, आपकी बड़ी मनपसंद सब्जी है या कोई भी ऐसा रेसिपी आप जिसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, आपसे ठीक पहले कोई खाने के लिए बैठा हुआ है और जैसे ही उसने निवाला मुंह में डाला, बोलता उफ़ वो क्या बना है, ये तो बिल्कुल बकवास है, ऐसा खाना तो बिल्कुल छुआ ही नहीं जा सकता। तो आपने अभी खाया नहीं है, लेकिन आपके ब्रेन में वो थॉट आने लग गए और आपके फेशियल एक्सप्रेशन चेंज हो जाएंगे, अरे क्या आज ये खाएंगे क्या। तो आपके सुनने का, आपके देखने का, आपके थॉट का और आपकी स्मेल का, महक से आप पता कर लेते हैं। तो इन सब चीज़ों को देखने के बाद अगर भूख नहीं लग रही है, तब आपको अपना डिजीज़ चेक करना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम खाना भी अच्छा है, उसमें मिर्च मसालों का भी सेवन किया गया है जैसा आपको पसंद आता है, सब कुछ है, लेकिन तब भी भूख नहीं लग रही है, तब ये एक्चुअल एनर्जी के कम होने का संकेत देता है। ऐसे किडनी का ले लीजिए, लिवर गॉल ब्लैडर का ले लीजिए, किसी भी चीज़ का आप ले सकते हैं और एनर्जी को देख सकते हैं। आप सभी यहाँ थेरेपिस्ट हैं, इसलिए मैं बहुत डिटेल में नहीं लेकर के केवल एक ऑर्गन पे बात कर रही थी। अगर आप इसके बारे में डिटेल चाहेंगे तो मैं नेक्स्ट जब आऊँगी तो उसके, उसमें आपको पहले ये कवर कर दूंगी, फिर धीरे-धीरे मैं आगे कॉन्सेप्ट लेकर के बढ़ती रहूँगी, क्योंकि मेरे ख्याल से ये कॉन्सेप्ट ना, कॉन्सेप्ट इज पावर।
आप किसी के सामने स्टैंड तभी कर पाएंगे जब आप उसके बारे में कुछ बोल पाएंगे। आप सबसे पहले आप वैसे देखते होंगे कहीं भी आप किसी के पास विजिट करने गए, किसी पेशेंट को देखने गए, पहला सवाल होता है क्या है ये। अब आप घूमते रहेंगे, हाँ ये है, वो है, ऐसा होता, हाँ ये ये तो कर ही देता, नहीं, what is actual, what is what it is. तो आपको first you will have to explain it properly, then your patient convince. तो पहले कन्विंस करना है, जब तक आप कन्विंस नहीं करेंगे तब तक वो पेशेंट आपका इस थेरेपी के प्रति बिल्कुल भी जागरूक नहीं होगा, जागृत नहीं होगा कि हम इसको लें कि ना लें, पता नहीं क्या है, क्यों दबा रहे हैं, क्या हो जाएगा इससे। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखिए। दूसरा, ये मेरिडियन का जो एक्सेस और इम्बैलेंस है, एक्सेस और डेफिशिएंसी है, ये हमारी मेरिडियन के स्तर पर होता है। मेरिडियन में जब ये परेशानियां आती हैं, एक्सेस होता है, तो हमें पैरों में या जहाँ भी एक्सेस हो जाता है तो शरीर के उस विशेष भाग पर दर्द होना शुरू होता है। तो जब दर्द होता है, बहुत तेज़ी से दर्द होता है।